सो हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे carbon and its compound की। तो आओ इसको देखते हैं। तो हमको मालूम है Carbon का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स होता है। अगर Carbon का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तुम पाते हो two comma four. It means carbon के आउटर मोस्ट सेल में, आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, फोर इलेक्ट्रॉन है। तो किसी भी एटम के आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन को हम क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो Carbon के वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी कितने हैं, फोर। और Carbon की वैलेंसी कितनी होती है, फोर होती है। तो Carbon की वैलेंसी फोर होती है और वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी इसके पास क्या होते हैं, फोर होते हैं। तो Carbon अपनी वैलेंसी फोर के कारण क्या बनाता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। अब देखो Carbon की वैलेंसी कितनी है, फोर है। तो Carbon ना किसी को चार इलेक्ट्रॉन देता है ना किसी से चार इलेक्ट्रॉन लेता है। तो इसलिए Carbon अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए क्या करता है, शेयरिंग करता है। Carbon क्या करता है, शेयरिंग करता है। तो हम बात करेंगे कोवैलेंट बॉन्ड की। कोवैलेंट बॉन्ड क्या होती है? अभी देखो, अगर हम, हमने लिया क्लोरीन, Cl2 का क्या लिया, एक मॉलिक्यूल लिया। अब क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सेवनटीन होता है। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सेवनटीन। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तुमको प-, तुम पाओगे two comma eight comma seven. It means ये क्या है, इसके तो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये इसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलोगे। और इसकी वैलेंसी क्या होगी, वैलेंसी होगी eight minus seven equal to one. तो वैलेंसी तो वन होगा और वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास कितने हैं, सात। तो Cl2 का मॉलिक्यूल कैसे बनता है, इसका हम बनाएंगे डॉट स्ट्रक्चर। देखो इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इलेक्ट्रॉन बना लिए। किसके लिए, एक क्लोरीन मॉलिक्यूल के लिए। एक, एक Cl का एटम बना लिया हमने। अब देखो इसके पास भी एक दो तीन चार पाँच छः एक सात। तो ये क्या करेगा क्लोरीन, क्लोरीन ने क्या किया, अपन एक एक इलेक्ट्रॉन का क्या किया, शेयर किया। जब एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयर होता है तो क्या बनेगा, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बनता है। और इस तरीके के बॉन्डिंग को क्या बोलते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड बोलते हैं। अब इधर देखो क्लोरीन है और एक क्लोरीन है, इनके बीच में कौन सा बॉन्ड बन गया, सिंगल बॉन्ड। तो इसको बोलते हैं क्या हम, कोवैलेंट बॉन्ड। एक कोवैलेंट बॉन्ड है और इस बॉन्ड को क्या बोलोगे, सिंगल बॉन्ड बोलेंगे।
ये तो तुम्हारा सिंगल बॉन्ड है। अगर इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, कोवैलेंट बॉन्डिंग है ये, और इसको क्या बोलोगे, सिंगल बॉन्ड बोलोगे। अब हम बात करते हैं ऑक्सीजन की, O2 मॉलिक्यूल की बात कर लो। अब देखो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का क्या लिखो, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का इलेक्-, एटॉमिक नंबर कितना होता है, 8 होता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तुमको क्या मिलेगा, टू कामा सिक्स मिलेगा। इट मीन्स इसके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास है 6, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 6 है। तो इसका डॉट स्ट्रक्चर बनाओ, ऑक्सीजन ले लो, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। अब देखो इनको क्या करना है, अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करना है। ऑक्टेट मीन्स क्या होगा, इनके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए, 8 इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। अब देखो 2 4 2 6, तो 2 इलेक्ट्रॉन को क्या करो, बीच में डाल दो, इनके भी 2 इलेक्ट्रॉन को क्या डालो, बीच में डाल दो। अब यहाँ पे देखो क्या कर लिए, शेयर कर लिए। तो शेयरिंग से कौन सी बॉन्ड बनती है, कोवैलेंट बॉन्ड बनती है। तो अब इधर देखो ऑक्सीजन ने कौन सा बॉन्ड बना लिया, डबल बॉन्ड, इसको डबल बॉन्ड बोलेंगे। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का शेयर कितने का हुआ, दो दो इलेक्ट्रॉन का शेयर हुआ है। तो, तो बाय द शेयरिंग कौन सा बॉन्ड बनता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। एक एग्जांपल और ले लो, हमने लिया N two molecule, N two molecule ले लिया। अब देखो एन टू मॉलिक्यूल का क्या कहानी है, नाइट्रोजन है, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 7 होता है। अगर तुम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हो तुम पाओगे टू कामा फाइव, क्या मिलेगा, टू कामा फाइव मिलेगा। अब two comma five it means इसके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 5 है। इसको क्या बोलोगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलेंगे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 5 है। तो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन बना लिया, इसके बाहर इलेक्ट्रॉन कितने डाल दो, 3, इधर भी कितने हैं, 3, इधर 2, इधर 2। अब देखो नाइट्रोजन ने क्या किया, अपने तीन तीन इलेक्ट्रॉन का क्या किया, शेयरिंग कर लिया। तीन तीन इलेक्ट्रॉन का शेयर करेगा तो क्या बनेगा, ट्रिपल बॉन्ड बनेगा। इसको क्या बोलते हैं, ट्रिपल बॉन्ड बोलते हैं। ये लिखो, ये ट्रिपल बॉन्ड हो गया। तो हमने देखा जो Carbon का, Carbon का एटॉमिक नंबर 6 होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे दो कामा फोर मिलेगा। इट मीन्स इसके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 4। अगर आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन जितने होते हैं उसी को क्या बोलते हैं, हम बैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। अगर ये नंबर तुम्हारा कहां पर है, अगर 4 तक है तो यही इसका बैलेंसी हो जाएगा। अगर 4 से ज्यादा होगा तो हमको बैलेंसी निकालने के लिए क्या करते हैं, 8 माइनस दैट नंबर करते हैं, जैसा हमने देखा क्लोरीन के केस में। तो सी एल टू के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है, और ऑक्सीजन क्या दो दो इलेक्ट्रॉन का शेयर करता है इसलिए डबल बॉन्ड बनता है। नाइट्रोजन तीन तीन इलेक्ट्रॉन का शेयर करता है इसलिए क्या बनता है, इसमें ट्रिपल बॉन्ड बनता है। तो इसको नोट करो।
तो ये ट्रिपल बॉन्ड है, इसको बोलोगे ट्रिपल बॉन्ड। इसको नोट करो। तो अब तक हमने ये देख लिया कोवैलेंट बॉन्डिंग क्या होती है। कोवैलेंट बॉन्डिंग कैसे बनती है? इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग से बनती है। इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे तो बॉन्ड बनेगी। अब हम बात करते हैं, बात करते हैं saturated, saturated and unsaturated, saturated and unsaturated hydrocarbon की। तो सैचुरेटेड एंड unsaturated hydrocarbon की बात करेंगे तो सैचुरेटेड एंड unsaturated hydrocarbon को देखो, पहले हम बात करेंगे किसकी, सैचुरेटेड की बात करेंगे। तो saturated hydrocarbon क्या होता है, हेडिंग डाल लो, first one saturated hydrocarbon, saturated hydrocarbon. अब देखो saturated hydrocarbon में किसको हम पढ़ते हैं, alkane को। saturated hydrocarbon में आता है alkane, alkane आता है। अब alkane का जो जनरल फार्मूला होता है, इसको लिखो जनरल फार्मूला। Alkane का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two. तो फर्स्ट हम बात करेंगे saturated hydrocarbon की। इसका, इसमें आता क्या है, हम किस, किसको पढ़ते हैं, alkane को। और alkane का जो जनरल फार्मूला होता है वो C N H two N plus two होता है। अगर एन इक्वल टू तुम वन लेते हो then you will get C one H four, तो सी एच फोर मिलता है तुमको। अगर एन इक्वल टू टू लिखोगे तो क्या मिलेगा, सी टू एच सिक्स मिलेगा। एन इक्वल टू थ्री लेते हो तो क्या मिलेगा, सी थ्री एच कितना होगा, एट, एक्सेट्रा। इसी तरीके से तुमको मिलते जाएंगे। तो saturated hydrocarbon क्या होते हैं, saturated hydrocarbon में carbon carbon, saturated hydrocarbon में carbon Carbon के बीच की जो बॉन्डिंग होती है वो क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड। तो इट, तो इसका मतलब यह है कि अगर Carbon अपनी वैलेंसी को Carbon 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 के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड हो, अगर Carbon अपनी वैलेंसी को सिंगल बॉन्ड से कंप्लीट करता है तो उसको हम क्या बोलेंगे, saturated hydrocarbon बोलेंगे। अब देखो सबसे मजेदार बात क्या हम करने वाले हैं कि इसका स्ट्रक्चर हम कैसे ड्रॉ करेंगे। तो देखो ये तो फर्स्ट वाला क्या है, C H four, C H four तो सी एच फोर carbon बनाते हैं और देखो carbon बनाओ और चार हाइड्रोजन हमने क्या किया, लिख दिया। स्ट्रक्चर किसका है, सी एच फोर का। तो तुमको मालूम है carbon की बैलेंसी होती कितनी, फोर। जो carbon की बैलेंसी होती है फोर, तो ये बॉन्ड कितने बनाएगा, चार बॉन्ड बनाएगा। देखो तो चार बॉन्ड बनाए तो carbon देख लो वन टू थ्री फोर, चार बॉन्ड बना लिया हाइड्रोजन के साथ। अब देखो इसमें क्या होता है, carbon के आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, चार होते हैं, और हाइड्रोजन के पास कितने होते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब देखो इनके, इनके बीच की बॉन्डिंग कौन सी है, कोवैलेंट बॉन्डिंग। क्यों? क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किया है। अब देखो हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं, हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन तो दो हुए, लेकिन carbon के पास कितने हुए, आठ इलेक्ट्रॉन हुए। तो यहाँ पर तुमको, तुम देखते हो carbon ने तो अपने ऑक्टेट को कंप्लीट किया है, लेकिन हाइड्रोजन ने अपने ऑक्टेट को कंप्लीट नहीं किया है। तो हाइड्रोजन बनाता क्या है, ड्यूप्लेट, और हाइड्रोजन के अलावा अन्य एलिमेंट क्या कंप्लीट करते हैं अपने ऑक्टेट। तो इंपॉर्टेंट बात है ये, हाइड्रोजन ऑक्टेट नहीं बनाता, हाइड्रोजन क्या बनाता है, डुप्लेट। डुप्लेट बनाने का मतलब क्या है कि इसके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, दो होंगे। अच्छा देखो दो और किसके होते हैं, हीलियम। हीलियम के आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, दो होते हैं। कैसे, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो क्या पाओगे, दो पाओगे। तो हाइड्रोजन हीलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को क्या करता है, अचीव करता है। तो अब हम बात करेंगे सी टू एच सिक्स की। तो देखो सी टू एच सिक्स, तो सी टू एच सिक्स क्या है, दो carbon है। देखो दो carbon है तो दो carbon के बीच में देखो सिंगल बॉन्ड होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम पढ़ रहे हैं क्या, saturated hydrocarbon, और saturated hydrocarbon होते क्या है, इनकी जो बैलेंसी होती है वो सिंगल बॉन्ड से कंप्लीट होती है। हाइड्रोजन कितने हैं, छह हाइड्रोजन है। तो क्या करो, तुमको मालूम है carbon बॉन्ड कितनी, चार बनाएगा, तो क्या करो, तीन तीन हाइड्रोजन हमने क्या किया, दो carbon से अटैच कर दिया। तो अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे how to draw, uh, structural formula of organic compound, लेकिन इससे पहले हम पढ़ लेते हैं क्या unsaturated hydrocarbon. तो इसको नोट कर लो। तो saturated hydrocarbon में क्या होता है, carbon carbon के बीच की जो बॉन्डिंग होती है, होती है वो क्या होती है, सिंगल बॉन्ड होता है। तो अब बात करेंगे unsaturated hydrocarbon की। तो सेकेंड हेडिंग होने वाला है unsaturated hydrocarbon. अब देखो unsaturated hydrocarbon क्या है, unsaturated hydrocarbon.
Unsaturated hydrocarbon की बात करेंगे। अब देखो unsaturated hydrocarbon का क्लासिफिकेशन है, इसको हम दो पार्ट में पढ़ेंगे। फर्स्ट होगा alkene और सेकंड वन होगा alkyne. तो जैसे हमने देखा alkane में Carbon Carbon के बीच की बॉन्डिंग क्या थी, सिंगल बॉन्ड थी, लेकिन alkene में क्या होगा, alkene में डबल बॉन्ड होंगे, alkyne में क्या होंगे, ट्रिपल बॉन्ड होंगे। तो alkene का जो जनरल फार्मूला होता है, इसको ध्यान दो, जनरल फार्मूला। तो alkene की जो जनरल फार्मूला है वो होता है C N H two N. इसका तो general formula C N H two N होगा। Alkyne का क्या होता है, C N H two N minus two, ये होता है। अब देखो अगर हम एन इक्वल टू वन ले सकते हैं क्या इसमें, N equal to one alkane के केस में हमने क्या देखा, C N H two N plus two. तो alkane के केस में तो तुम क्या लिए, वन इक्वल टू वन से शुरू कर दिए थे, क्यों वन इक्वल टू वन लिए थे तो सी एच फोर मिला था। क्या alkene और alkyne के केस में ऐसा किया जा सकता है? ऐसा नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगर तुम एक लेते हो तो क्या होगा, सी एच टू होगा, और Carbon की बैलेंसिंग क्या होगी, कंप्लीट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि Carbon कितने सिंगल बॉन्ड बना लेगा, चार बनाएगा, उसको, उसको बॉन्ड कितने बनाने होते हैं, चार होते हैं। तो यहाँ तो बॉन्ड कितने बन रहे हैं, दो ही बन रहे हैं, तो ये नहीं होगा। अब मान लो alkyne के केस में एन इक्वल टू वन ले सकते हो, ये भी नहीं होगा। तो हम लेते शुरू कहाँ से करते हैं, एन इक्वल टू टू से, तो होगा ये C two H four, C two H four, ये हो जाएगा सी टू एच टू। अब मान लो एन इक्वल टू तुम थ्री ले लो तो मिलेगा सी थ्री एच सिक्स, ये मिलेगा सी थ्री एच फोर। इसको नोट करो, अब हम बात करेंगे how to draw, how to draw structural formula of organic compound. तो हम इसको धीरे धीरे पढ़ेंगे और पूरा चैप्टर इसी लेक्चर में खत्म करेंगे। How to draw structural formula, how to draw structural formula of organic compound. तो इसमें हम बात करेंगे how to draw structural formula of organic compound. Heading डालो। तो मान लो हम एक सिंपल एग्जांपल लिए थे, किसका, सी एच फोर का। सी एच फोर का हमने क्या लिया था, सिंपल एग्जांपल लिया था। तो तुमने देखा था Carbon तुमने ड्रॉ किया और इस Carbon से कितने हाइड्रोजन जोड़ दिए थे, चार हाइड्रोजन जोड़ दिए थे। ये तो मान लो सिंपल बात हो गई। अब हम बात करेंगे सी टू एच सिक्स की बात करेंगे, सी टू एच सिक्स। अब देखो सी टू एच सिक्स के लिए क्या करोगे, पहले तो Carbon Carbon उसको क्या करो, सिंगल बॉन्ड से जोड़ लो, सिंगल बॉन्ड से क्या कर दो, अटैच कर दो। अब इस Carbon को हाइड्रोजन कितने, छह हाइड्रोजन, तो तीन इसको दे दो, तीन इसको। अब तुमको मालूम है Carbon की वैलेंसी होती है कि फोर, तो Carbon बॉन्ड कितने बनाएगा, चार बॉन्ड बनाएगा। तो इस पे क्या करो, उंगली रखो। अब देखो तीन डंडा क्या किया, तीन डंडा लटका दिया। और यहाँ पर भी उंगली रखो, तीन डंडे को क्या करो, लटका दो। अब तीन डंडा लटका दो तो हाइड्रोजन भी कितने हैं तुम्हारे पास, छह, और डंडे कितने हैं, छह। तो हाइड्रोजन को क्या करो, जोड़ दो। इस तरीके से तुमको क्या मिल गया, सी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर मिल गया आसानी से। अब एक क्वेश्चन और ले लो, मान लो हमने ले लिया C three H eight, C three H eight लिया। अब इसका स्ट्रक्चर कैसे ड्रा करोगे, अब देखो Carbon Carbon Carbon, इसके बीच में क्या बना दो, सिंगल बॉन्ड से इसको जोड़ दो। अगला स्टेप क्या होगा, उंगली रख लो, कितने बॉन्ड बनाएगा Carbon, चार बनाएगा। तो इस ये वाला Carbon, Carbon वन, इसको टू दे दो, इसको थ्री। Carbon वन ने बॉन्ड कितने बनाए, वन बनाया है, तो कितने और बनाएगा, तीन बॉन्ड और बनाएगा। ये भी कितना बनाएगा, तीन बॉन्ड और बनाएगा, ये भी तीन बनाएगा। तो देखो one two three four, one two three four, one two three four. तो इसे क्या कर दो, अब हाइड्रोजन को जोड़ दो। तो हमने क्या किया, हाइड्रोजन को जोड़ दिया। हाइड्रोजन काउंट करके देख लो, आठ हाइड्रोजन भी है। तो Carbon के इसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं, कैटेनेशन बोलते हैं, कैटेनेशन। Carbon की वैलेंसी फोर होती है, वैलेंसी फोर होने की वजह से Carbon क्या करता है, बहुत ढेर सारा कंपाउंड बनाता है। तो एक क्वेश्चन और लो, मान लो हमने क्वेश्चन फोर लिया सी टू एच फोर। अब सी टू एच फोर का स्ट्रक्चर ड्रा करो, वीडियो को पॉज करके क्या करो, ड्रा करके देखो। अब देखो सी टू एच फोर के केस में क्या है, सबसे पहले क्या करोगे, Carbon और Carbon को क्या करो, ड्रा कर लो। Carbon Carbon को क्या किया, ड्रा कर लिया। अब देखो Carbon Carbon को ड्रा किया, हाइड्रोजन कितने, चार, तो दो हाइड्रोजन इसको दे दो और दो इसको दे दो। अब काउंट करो, one two three, one two three. Carbon ने बॉन्ड कितने बनाए, तीन, बनाएगा कितना, चार। तो इसकी, इसका मतलब क्या है कि इसके बीच में क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा। तो डबल बॉन्ड को क्या करो, इंसर्ट कर दो। अब एक क्वेश्चन और ले लो, क्वेश्चन नंबर फाइव। मान लो है सी थ्री है H six, C three H six है, इसका स्ट्रक्चर ड्रा करो। तो इसको ड्रॉ करने के लिए क्या करोगे, Carbon लो, Carbon लो, Carbon, ठीक है। अब देखो तीन छह, वैसे भी देख रहे हो ये क्या है, alkene है, C N H two N alkene है। या तो अगर इस फार्मूले को तुम यूज कर लेते हो तो पता चल जाएगा इसमें क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा। नहीं तो अभी इसको क्या करो, हाइड्रोजन दे दो, दो हाइड्रोजन इसको दे दो, दो इसको दे दो और दो इसको दे दो। अब देखो one two three four five, अब देखो one two three, one two three four, one two three, तो क्या हुआ, ये कंप्लीट हुआ? कंप्लीट नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि इन Carbon Carbon के बीच में कहीं तो कहीं क्या है, डबल बॉन्ड है, ठीक है, डबल बॉन्ड है। अब देखो हमने क्या किया, इस Carbon के बीच में तो डबल बॉन्ड लगा दिया, वन टू थ्री फोर। अब इस Carbon की वैलेंसी क्या हो गई, कंप्लीट हो गई। अब देखो वन टू थ्री, तो इसको क्या करो, एक हाइड्रोजन इसको दे दो। अब देखो वन टू थ्री फोर, इसका भी कंप्लीट हो गया। अब देखो one two three, it means इसको एक हाइड्रोजन और देना होगा। अब हाइड्रोजन काउंट कर लो, तीन चार पाँच छः, तो ये हो गया किसका structure, C three S six का स्ट्रक्चर ऐसे होगा। तो जहां पर ये तुम अगर देख लो Carbon की अगर वैलेंसी इनकम्प्लीट होती है तो इसका मतलब यह है कि Carbon Carbon के बीच में डबल बॉन्ड आना मस्ट है। तो इसको नोट करो। तो हम और कुछ क्वेश्चन की बात करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, Carbon की वैलेंसी फोर होती है। वैलेंसी फोर होने की वजह से क्या करता है, कैटेनेशन की प्रॉपर्टी रखता है। अच्छा देखो अभी एक हमने एक और लिया कंपाउंड, ये तो था how to draw, एक कंपाउंड लिया C four H eight. C four H का एट का क्या करना, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। अब सी फोर एच एट के लिए क्या करो, पहले carbon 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 के बीच में क्या बना दिया हमने, सिंगल बॉन्ड बना दिया। अब देखो हाइड्रोजन कितने हैं, आठ हाइड्रोजन है, तो एक इसको दे दो, एक इसको, दो हुआ, दो यहाँ पर दो, दो यहाँ पे, कितने हो गए चार, एक इसको दो, एक इसको दे दो। अब देखो one two three four, one two three. अब देखो अब ऐसे करने पे ये चल रहा है कि इसकी बैलेंसी क्या हो रही है, कंप्लीट नहीं हो रही है। इसका मतलब क्या है कि इसके बीच में कहीं ना कहीं तो क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा। तो अब क्या करो, बीच में हमने क्या कर दिया, एक डबल बॉन्ड लगा दिया, ठीक है। अब काउंट कर लो, one two three, it means इसको एक हाइड्रोजन दे दो, one two three, it means इसको एक हाइड्रोजन दे दो। अब देखो वन टू थ्री, इसने बॉन्ड कितने बना लिए, तीन बना लिए, तो इसको भी क्या करो, तीन हाइड्रोजन दे दो, इसको भी क्या करो, तीन हाइड्रोजन दे दो। अब देखो one two three four complete, one two three four complete, one two three four complete, one two three four complete. तो स्ट्रक्चर किसका है, सी फोर एच एट का ये क्या है, स्ट्रक्चर है। अब देखो हाइड्रोजन को तुम अगर ऐसे लिखो, इधर उधर किसी भी तरीके से क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। अब अगर चाहो तो इस तरीके से अच्छे से लिख के दिखा लो, लेकिन ये घबराने की बात नहीं है कि क्यों इस, इस इसको इधर लिखे हैं, क्यों इसको इधर लिखे हैं।
तो ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। अब देखो ये तो हमारा हो गया ओपन है, एक स्ट्रक्चर कैसा है, ओपन स्ट्रक्चर है, ये तो ओपन स्ट्रक्चर है। अब हम बात करेंगे क्लोज स्ट्रक्चर की बात करेंगे। अच्छा देखो अभी ये तो ओपन है, अगर हमने क्या किया इसी, इसी कंपाउंड का हमको क्या बनाना हो, क्लोज बनाना हो, close, close means ring, ring बनाना हो अगर। अब देखो रिंग बनाना है तो रिंग बनाने के लिए क्या करोगे, Carbon कितने हैं, चार Carbon है, तो एक दो तीन चार, चार Carbon को क्या करो, रिंग बना लो, बन गया। अब देखो जहां पर डबल बॉन्ड आता है अगर वहां पे Carbon क्या हो, Carbon, अगर Carbon का नंबर क्या हो, तीन हो या तीन से ज्यादा हो, तीन हो या तीन से ज्यादा हो तो वहां पे रिंग क्या हो, रिंग बनने की पॉसिबिलिटी है, रिंग बन जाएगा वहां पर। देखो इधर क्या है, एक डबल बॉन्ड है, Carbon की संख्या कितनी है, वन टू थ्री फोर, तो रिंग बन जाएगा। अब देखो इस Carbon ने बॉन्ड कितने बना लिए, वन टू, तो दो हाइड्रोजन और इसको चाहिए, इसको भी क्या करो, दो हाइड्रोजन और दे दो, वन टू थ्री फोर, इसको भी चाहिए दो हाइड्रोजन, इसको भी क्या चाहिए, दो हाइड्रोजन दे दो। तो इस तरीके से सी फोर एच एट का ये तो क्या है तुम्हारा ओपन स्ट्रक्चर और ये क्या है, रिंग है। अब देखो अगर तुमको हम दे दें साइक्लोहेक्सेन बनाने के लिए, ये देखो Carbon है, Carbon Carbon Carbon, अब ये देखो Carbon Carbon, इसकी वैलेंसी देखो क्या है, one two three four five six, छह बॉन्ड बना लिए, सिंगल बॉन्ड। अगर हम क्या करते हैं इसके बीच में एक हाइड्रोजन यहाँ पर लगा दो, एक हाइड्रोजन यहाँ पर लगा दो, एक यहाँ पर लगा दो, एक यहाँ पर लगा दो, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर। इसी तरीके से अगर हमने सारे Carbon को दो दो हाइड्रोजन दे देते हैं तो एक क्या बन जाता है, साइक्लोहेक्सेन। इसको बोलोगे क्या, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन। और इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः Carbon है तो सी सिक्स लिखोगे और हाइड्रोजन गिन लो, छः दूनी बारह, तो इस कंपाउंड का स्ट्रक्चर होगा सी सिक्स एच ट्वेल्व। तो इसको क्या बोलते हैं, ये तो रिंग है, तो ये तो रिंग स्ट्रक्चर हो गया इसका। और रिंग के लिए क्या लिखते हैं, साइक्लो लिखते हैं, और तुम्हारा क्या है, ओपन स्ट्रक्चर है। तो इसको नोट करो। तो हम कुछ और बात करते हैं। तो अब तक हमने देख लिया how to draw structural formula of organic compound. अब हम बात करेंगे IUPAC nomenclature of organic compound की। तो नॉमेनक्लेचर की बात करेंगे। नॉमेनक्लेचर की बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं फंक्शनल ग्रुप की। फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं, अब देखो फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं। फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप की बात कर लो। अच्छा देखो फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं। फंक्शनल ग्रुप किसी कोई भी अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो functional group, functional group decides the chemical property of organic compound, organic compound. तो फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड के प्रॉपर्टी को डिसाइड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ओ एच ये क्या है, अल्कोहलिक ग्रुप हो गया, सी एच ओ एल्डिहाइड हो गया, सी ओ ओ एच ये क्या हो गया, एसिड हो गया। अब इधर एन एच टू लगा दो तो क्या हो जाएंगे, बेस हो जाएंगे, एक्सेट्रा। तो ये सब क्या है, फंक्शनल ग्रुप है। अब हम बात करेंगे होमोलॉगस, होमोलॉगस सीरीज की बात करेंगे। होमोलॉगस सीरीज की बात कर लो। अब देखो होमोलॉगस सीरीज क्या होते हैं। होम अगर मान लो कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड हो, उनमें उन कंपाउंड के बीच अगर सी एच टू मॉलिक्यूल का क्या हो, सी एच टू मॉलिक्यूल्स का क्या हो, डिफरेंस हो, डिफरेंस हो, तो उनको हम क्या बोलते हैं, होमोलॉगस सीरीज बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम alkane की बात करते हैं, alkane, और हमने अभी बात किया है alkane का फार्मूला होता है C N H two N plus two, alkane का फार्मूला होता है C N H two N plus two. अगर तुम एन इक्वल टू वन लेते हो तो तुमको क्या मिलता है, सी एच फोर मिलता है। एन इक्वल टू टू लेते हो तो सी टू एच सिक्स मिलता है। एन इक्वल टू थ्री लेते हो तो सी थ्री एच एट मिलता है। अब देखो इस Carbon और इस Carbon के बीच में अंतर कितना है, सी एच टू का। इसके इसके बीच का डिफरेंस क्या है, सी एच टू का। तो अगर किसी भी ऑर्गेनिक सीरीज में अगर तुमको सी एच टू मॉलिक्यूल्स का डिफरेंस मिलता है तो उसको क्या बोलते हो, होमोलॉगस सीरीज बोलते हैं, इसको होमोलॉगस सीरीज बोलते हैं। अब देखो तुम्हारे लिए होमवर्क क्या है, तुम ये फाइंड करो क्या alkene, क्या alkene and alkyne homologous series बनाते हैं। देखो alkene एंड alkyne क्या होते हैं, होमोलॉगस सीरीज बनाते हैं। तो इसको तुम चेक करना क्या तुमको मिलता है सी एच टू का डिफरेंस। अब हम बात दोस्तों आज के क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम इसके आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर की बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.